हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करेंगे बिहार स्वास्थ्य विभाग से रिलेटेड, जो कि हम बात करेंगे ANM 8853 के लेकर कि क्या कुछ ज़रूरी सूचना जारी किया गया, क्या कुछ ऑफिशियली नोटिस है आपके joining से पहले, ये सारे कुछ जानना बहुत ज़रूरी है। और हम साथ ही बात करेंगे क्या ANM का 2nd merit list भी आएंगे, यदि आएंगे तो वह कब तक आने वाले हैं, ये सारी जानकारियाँ हम इस वीडियो में आपके साथ साझा करने वाले हैं। तो इस वीडियो का आप कंप्लीटली देखिएगा ताकि आपको सारे चीज़ों का क्लियरली पता चल सके। जैसे कि आप सबको पता है कि नवंबर में आप लोगों का ज्वाइन कर, करवाया जाएगा, जिसमें कि आप लोगों को स्टार्टिंग नवंबर से ही 30 नवंबर तक सारे अभ्यर्थी जितने भी है, लगभग 8500 प्लस स्टूडेंट है, तो उन सारे को ज्वाइन करवा लिया जाएगा। तो इनके दौरान आपको कुछ प्रोसीजर या कह सकते हैं कि कुछ एग्रीमेंट के तहत जो होते हैं वो नोटिस जारी किया गया। तो देखते हैं कि क्या कुछ ऑफिशियली नोटिस है और वहाँ से जानते हैं। जैसे कि ये नोटिस आपको इस, इस पे स्वास्थ्य विभाग के साइट पे भी मिल जाएंगे, तो वहाँ से आप लोग इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं, जो कि यह 21 को ही जारी किया गया है। और इसके विज्ञापन संख्या आप देख सकते हैं कि 3/2020 है। तो आप लोग वहाँ पे जो S H S H S type करके आपका जो, जो हेल्थ डिपार्टमेंट का साइट है वो खुल जाते हैं, वहाँ से आप लोग ये डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें मेनली दिया गया है आप लोगों को एग्रीमेंट कि जैसे कोई भी जॉब होती है तो सरकार उससे पहले एग्रीमेंट करवा लेते हैं। जैसे कि आप लोगों ने इससे पहले ANM का कोर्स किए होंगे, तो जिस भी कॉलेज में गए होंगे तो वहाँ पर भी एक वहाँ पे साइन करवाया जाता है, जिसमें कि रैगिंग, एंटी रैगिंग, आप लोग एंटी रैगिंग का फॉर्म साइन करवाए जाते हैं। उसी तरह इसमें भी होते हैं कि आप लोगों को एग्रीमेंट एक साइन करवाया जाता है या आप लोग उससे फॉर्म भरवाया जाएगा। उस एग्रीमेंट में आपके जॉब से संबंधित सारे कुछ लिखे हुए रहते हैं, वो भी आपको इसी, ये जो ये जो नोटिस जारी किया गया इसी के नीचे में आपको दिया गया है। तो उसमें मेनली दिया गया आप लोगों को, जैसे कि ये जॉब संविदा पे है, तो इसी को लेकर मेनली इसमें दिया गया है कि संविदा पर है तो आप लोग ऐसे नहीं कि जॉब पे गए और 1-2 वर्ष के बाद आप लोग मांग करने लगे कि हमको परमानेंट कीजिए, तो ऐसा आप नहीं कर सकते। इस, इसीलिए आपको ये एग्रीमेंट साइन करवा रहा है कि आपको संविदा पर है और आपको मांग नहीं करना है कि हमको परमानेंट करना है। सरकार को जब मन होगी तब आपको परमानेंट करेगी। जैसे कि कुछ वर्षों के लिए आप लोगों को संविदा पे दिया जाता है, जैसे कि 3 वर्ष के लिए दिया गया, तो ऐसा नहीं कि 3 वर्ष के बाद आपको हटा दिया, हटा दिया जाएगा। 3 वर्ष के बाद फिर 8 वर्ष तक ले जाएगा, फिर उसी तरह बढ़ता जाता है और आप लोगों को 60 वर्ष तक ले जाएगा। उससे पहले आप लोग हटाने की चांस ही नहीं बनती है। और बीच में 5-6 ईयर्स होने के बाद खुद ब खुद सरकार परमानेंट कर देती है, चाहे कोई भी वैकेंसी हो। तो इसके लिए आपको चिंता करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। आप लोग निश्चिंत होके, बेफिक्र होके जिस भी डिस्ट्रिक्ट में आपको अलॉट हुई है उस डिस्ट्रिक्ट में जाके आप लोग ज्वाइन करिए और जितनी जल्दी हो सके आप लोग जाके ज्वाइन कर लीजिए। और इसके लिए आपको जो हेल्थ सर्टिफिकेट बनाना है, वो जो आपके जो कह सकते हैं कि जो सदर अस्पताल होंगे वहाँ के जो सर्जन डॉक्टर्स होंगे उससे आप बना सकते हैं। आपका हेल्थ जो सर्टिफिकेट होंगे वो आप वहाँ से आप बनवा सकते हैं। तो आपको हेल्थ सर्टिफिकेट वहाँ पे ज़रूरत पड़ेगा। और उसके बाद एन ओ सी भी एन ओ सी तो आप ज़्यादातर को नहीं लगेगा, क्योंकि जो पहले से एम्प्लॉय रहते कहीं पे वर्क करते रहते उसको एन ओ सी की ज़रूरत होता है। लेकिन आप लोग कहीं पे गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं है तो आप लोगों को एन ओ सी का ज़्यादा ज़रूरत है ही नहीं। आप लोगों को जो हेल्थ सर्टिफिकेट होंगे वो आपको बनाने होंगे, तो आप लोग निश्चित रूप से वो बना ले ताकि आप लोगों को joining के टाइम में कोई दिक्कत ना हो। यदि सेकेंड मेरिट की हम बात करें तो इनके सेकेंड मेरिट भी आएंगे और joining के प्रोसेस होने के बाद आएंगे इसके सेकेंड मेरिट लिस्ट। और जो आपके काउंसलर का जो बचा हुआ कह सकते हैं कि joining लेटर की जो लिस्ट आनी है तो उस पर हम नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करेंगे, डिटेल्स में जानेंगे क्या कुछ उसका नया अपडेट आया है। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी तक लेते हैं, थैंक यू.